भारतिय सेना प्रमुक जनरल मनोज पांडे, COS, ने सब्त शक्तिक मांड का दौरा किया और पश्चिमी सीमाओं पर परिचालन तैयारियों की समीक्षा की. COS ने तीनों सेनाओं के कमांडरों और अधिकारियों को प्रोध्योगी की केंद्रित भविश्य के समाधानों और ओन परेशनों के अभियोजन में दक्षिता पर ध्यान देने के साथ साथ ततकाल पडोस में लगातार विकसित हो रही परिचालन स्थिती से अवगत रहने के ल के. COS ने विभिन राश्ट्रिय और अंतर राश्ट्रिय घुडसवारी और पोलो चैंपियनशिप के लिए कैवेलरी रेजिमेंट द्वारा की गई प्रशिक्षन गतिविधियों और तैयारियों को भी देखा.